सीरीज के दूसरे मैच में ही अपना डेब्यू करने वाले सूर्यकुमार यादव को तीसरे मैच में टीम में जगह नहीं दी गई। इस फैसले के लिए टीम के कप्तान विराट कोहली की आलोचना की जा रही है। इसी बीच पूर्व खिलाड़ी गौतम गंभीर ने भी सूर्यकुमार को टीम में जगह नहीं दिए जाने पर गुस्सा जाहिर किया है। इंग्लैंड के खिलाफ तीसरे टी मैच में भारत को 8 विकेट से हार का सामना करना पड़ा था। इस हार के साथ ही पाँच मैचों की सीरीज में भारत अब 1-2 से पीछे हो गया है। गंभीर ने E S P N Cricinfo से बातचीत करते हुए कहा, मैं इस फैसले से हैरान हूँ। वर्ल्ड कप से सात महीने पहले वो वर्ल्ड कप के लिए तैयारियाँ शुरू कर रहे हैं और शायद वर्ल्ड कप के बाद वो अगले वर्ल्ड कप की तैयारियों में जुट जाएंगे। ये मायने नहीं रखता। मायने क्या रखता है वो है आपकी फॉर्म। मान लीजिए यदि टीम के अंदर किसी तरीके की चोट की वजह से परेशानी खड़ी हुई, आपने इंटरनेशनल लेवल पर सूर्यकुमार को क्या करते हुए देखा है? मैं आशा करता हूँ कोई चोटिल ना हो, लेकिन यदि ऐसा हुआ तो किसी न किसी खिलाड़ी को नंबर चार और पाँच पर बल्लेबाजी करनी होगी। श्रेयस अय्यर के रिप्लेसमेंट के लिए आपके पास कौन सा खिलाड़ी है? गंभीर ने आगे कहा, आप उन लोगों की ओर देखिए जो आपके सेटअप में फिट बैठते हैं। कम से कम उन्हें तीन से चार मैचों में मौका दीजिए और फिर देखिए वो कहाँ पर हैं। यदि आपने किसी को चुना है तो उन्हें मौका दीजिए, फिर आकलन कीजिए वो भविष्य में टीम को क्या दे सकते हैं। आप उन्हीं खिलाड़ियों को आजमा रहे हैं जिन्हें हम पिछले कई सालों से देखते आ रहे हैं। सूर्यकुमार यादव की लंबे समय से भारतीय टीम में शामिल होने की चर्चाएं चल रही थीं, क्योंकि उन्होंने IPL के पिछले सीजन के पंद्रह मैचों में चार सौ अस्सी रन बनाए थे।